नमस्कर दोस्तों, मैं हूँ परदीप, स्वागते आपका एक नई वीडियो में दोस्तों क्या आप भी चेहरे की चमक को बढ़ाने और स्किन के समस्याओं से छुटकारा पाना चाते हैं तो आज मैं आपके लिए एक खास तेल लेकर आई हूँ जिसे हम जैतों का तेल जा ओलिव ओयल कहते हैं यह सिर्फ किचन में काम आने वाला तेल नहीं है बलकि आपकी तुबचा को खुपसूर्ट बनाने का एक बहतरीन उपाई भी है क्या आप सोच रही होंगे कि कैसे तो बस जुड़े रही है क्योंकि आज मैं आपको बताऊंगी इसके ऐसे अद्बुद फाइदों के बारे में जो आपके सुदृता में चार चांद लगा देंगे और सबसे अच्छी बात यह तेल आपको बजार में असानी से मिल जाएगा वो भी कई अच्छी कंपनियों के विकल्प में जैतों का तेल विटामिन E, विटामिन K और एंटी ऑक्सिडेंट से बरपूर होता है जो आपकी स्किन को गहराई से पोशन देता है और उसे स्वस्थ और चमकदार बनाता है दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे जैतों के तेल के फाइदों के साथ-साथ इसे लगानी का सही तरीका और किन लोगों को इसे नहीं लगाना चाहिए इसलिए वीडियो को अंग तक जरूर देखिए ताकि आपको सारी जानकरी सही डंक से मिल सके और किसी तरह की परशानी नहीं हो साथियों अब जानते हैं जैतों के तेल के 10 फाइदों के बारे में नमबर वन तवचा को हाइडरेट करता है जैतों का तेल लगाने से तवचा नर्म और चिकनी बनी रहती है जिससे ड्राइनेस की समस्या दूर होती है यह जुरियों और फाइन लाइन्स को कम करता है जिससे आपकी तवचा युवा और ताजगी बरी दिखती है विटामिन E और एंटी अक्सिदेंट से बर्पूर होने के कारण यह तवचा को चमकदार बनाता है नमबर फोर ब्लेक हैट्स और वाइट हैट्स को कम करता है नेमित अप्योग से तवचा पर मजूद ब्लेक हैट्स और वाइट हैट्स की समस्या दूर होती है नमबर फाइव संकरमन से बचाव करता है जैतून का तेल तवचा के संकरमन से सुरक्षा करता है इसके anti-mikrobial gun, bacteria और fungus के विकास को रोकते हैं नमबर 6, कील मुहासों को ठीक करने में मदद यह मुहासों को कम करने में सहाइक होता है इसमें मजूद anti-inflammatory gun, सूजल को कम करते हैं और तवचा के जूरियों और धबों को सुधारने में मदद करते हैं नमबर 7, मेकप हटाने में सहाइक जैतून का तेल एक बहतरीन परकर्टिक मेकप रिमूवर है जिससे मेकप बिना नुपसान के हट जाता है नमबर 8, फटी एडियों को ठीप करता है इसे लगाने से फटी एडियों नरम और मुलायम हो जाती है नमबर 9, होटों को मुलायम बनाता है होटों की ड्राइनेस को कम करता है और उन्हें नरम बनाता है नमबर 10, बालों को नमी देता है जैतून का तेल बालों के लिए फाइदेमंद है यह उन्हें गहराई से पोशन देता है जिससे वे स्वस्थ और मजबूत बनते हैं इसे जड़ों में लगाकर खलके हाथों से मसाज करें जिससे डेंडरफ और सुखापन दूर होता है दोस्तों अब जानते हैं जैतून का तेल लगाने का सही तरीका, समय और ध्यान रखने हो गया बातें रात को सोने से पहले जैतून का तेल चेहरे पर लगाने से बैतर पर ना मिलते हैं सबसे पहले चेहरे को अच्छे से धोलें ताकि सारी रंदगी साफ हो जाए फिर जैतून के तेल की 4-5 बूदे लेकर हलके हाथों से सरकुले मोशन में 2-3 मिनद तक मसाज करें मसाज के बाद बुलाइम कपड़े से चेहरा पौंशे और फिर चेहरा गुंगुने पानी से धोलें इसके बाद टावल से हलके हाथों से चेहरे को सुखा लें ध्यान रखें अगर आपकी तवचा तेलिया जा स्वेधनशील है तो इसका इस्तेमाल सीमित मात्रा में ही करें क्योंकि जैतून का तेल थोड़ा भारी होता है और इससे रोमशिदर बंद हो सकते हैं जिससे मुहांसे हो सकते हैं पुछ लोगों को इससे अलर्जी जलन जा लालीमा भी हो सकती है इसलिए पहले पैच टेस्क जरूर करें और अगर कोई समस्या है तो तुरंत इस्तेमाल बंद कर दें और डॉक्टर से संपर करें आज की वीडियो में हमने जैतून के तील के फाइदों और इसे सही तरिके से इस्तिमाल करने पर बात की है उमीद है कि आपको ये जानकरी पसंद आई होगी अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेर जरूर करें चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको और भी ऐसी वीडियो मिलती रहे कमेंट में बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी